आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम।
श्री गणेशाय नमः। तो प्रिय बंधुओं, इस प्रकार से सूर्य नारायण जो थे, उन्होंने यमुना को भी आशीर्वाद दे दिया और ताप्ती को भी आशीर्वाद दे दिया तथा अपने पुत्र यम को भी आशीर्वाद दिया कि तुम लोकपाल हो जाओगे और छाया से कहा कि आज से तुम प्रत्येक प्राणी के शरीर में निवास करोगी और यहाँ तक कि वह जीव यदि मृत्यु को भी प्राप्त हो जाएगा तो भी तुम उसके शरीर को नहीं छोड़ पाओगी। ऐसा सबको कह कर के अब सूर्य नारायण विचार करने लगे कि आखिर संज्ञा कहाँ गई होगी। तो उनके मन में आया कि हो सकता है कि संज्ञा अपने पिता के यहाँ चली गई होगी, तो मैं अपनी ससुराल जा कर के और पत्नी को अब प्रेम सहित वापस अपने भवन में ले लाता हूँ। ऐसा विचार करके और वे अपने ससुर श्री दक्ष प्रजापति के यहाँ जा पहुँचे। अपने जामाता को आया हुआ देख करके दक्ष प्रजापति को अपार हर्ष हुआ। उन्होंने अपने जामाता का बड़ा ही सुंदर सत्कार किया। कुशल क्षेम जब पूछा, तब सूर्य नारायण बड़े ही अनमने भाव से कहने लगे कि प्रभु क्या बताएं, आपकी पुत्री और मेरी पत्नी जो संज्ञा है वह मेरा त्याग करके कहीं चली गई है। मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि मुझसे ऐसा कौन सा अपराध हुआ है जो पत्नी ने मेरा त्याग कर दिया है। तब प्रजापति दक्ष कहने लगे कि सुनो सूर्य नारायण, मैंने भी ऋषियों के मुख से ऐसा सुना है। अपराध तुमने कुछ भी नहीं किया, तुम्हारा व्यवहार मेरी पुत्री के साथ में बहुत ही सुंदर है।
परंतु संज्ञा बड़ी ही मजबूर थी, जो वह तुम्हारे साथ में नहीं रह पाई, क्योंकि तुम्हारा यह तेज है, बड़ा ही प्रचंड है। इसीलिए वह तुम्हारा त्याग करके और उत्तर कुरु देश में चली गई है। वहाँ पर वह अश्वी यानी घोड़ी का रूप धारण करके और हिरणों के झुंडों के बीच में विचरण कर रही है। तब सूर्य नारायण अपने ससुर से पूछने लगे कि प्रभु, मेरे को वह उपाय बताइए जिससे कि मेरा दाम्पत्य जीवन सुखपूर्वक व्यतीत हो सके। तब प्रजापति दक्ष कहने लगे कि सुनो पुत्र, यह जो तुम्हारा प्रचंड तेज है, इसे विश्वकर्मा से तुम सही करवा लो। जब तुम्हारा तेज सहन करने के योग्य हो जाएगा और तुम्हारा स्वरूप सुंदर हो जाएगा तो फिर संज्ञा तुम्हारा त्याग करके कहीं नहीं जाएगी। तुम्हें ऐसा करना चाहिए कि विश्वकर्मा का आवाहन करो, सविनय प्रार्थना करो कि वे तुम्हारे स्वरूप को सुंदर कर दें। तब सूर्य नारायण ने वैसा ही किया। विश्वकर्मा भगवान की बड़े ही सुंदर शब्दों में सूर्य नारायण ने स्तुति की। तब क्या हुआ कि भगवान विश्वकर्मा वहाँ पर प्रकट हो गए। कहने लगे, हे जगत को प्रकाशित करने वाले प्रभु सूर्य, आपने मुझे कैसे याद किया है? तब सूर्य नारायण कहने लगे कि विश्वकर्मन, सुनो, हमारा यह तेज बड़ा ही प्रचंड है। तुम ऐसा करो कि इसे सही कर दो और ऐसा बना दो कि हमारी पत्नी इस तेज को सहन कर ले और हमारा स्वरूप भी आपके द्वारा सुंदर बना दिया जाए तो आपकी बड़ी ही कृपा होगी। तब विश्वकर्मा कहने लगी कि प्रभु, हम आपके स्वरूप को सुंदर तो बना दें, उसके लिए आपके स्वरूप को जगह जगह से छीलना पड़ेगा और जब छीलना पड़ेगा तो जो हमारा खराद नाम का यंत्र है, इस खराद नाम के यंत्र के ऊपर आपको आसीन होना पड़ेगा। और जब हम आपके स्वरूप को सुंदर बनाएँगे उस समय आपके शरीर को छीलते समय आपको बड़ी ही पीड़ा होगी। यदि आप इस पीड़ा को सहन कर सकें तो हमारा जो खराद यंत्र है, आप इसके ऊपर आसीन हो जाएँ। हम आपके रूप को सुंदर बनाई देते हैं। तब सूर्य नारायण ने अपनी स्वीकृति दे दी और विश्वकर्मा का जो खराद नाम का यंत्र था, उसके ऊपर आसीन हो गए। विश्वकर्मा ने अपने खराद यंत्र को चालू किया और जगह जगह से सूर्य नारायण के शरीर को छीलना भी प्रारंभ कर दिया। उसमें सूर्य नारायण को इतनी असीम पीड़ा हुई कि वे कई बार तो मूर्छित हो गए। अब जब सूर्य नारायण मूर्छित हो जाते थे तो विश्वकर्मा अपने कार्य को रोक देते थे। पुनः मूर्छा खुलने पर जब उनकी पीड़ा कुछ कम होती तो भगवान विश्वकर्मा पुनः अपना कार्य प्रारंभ कर देते। तो धीरे धीरे करके विश्वकर्मा ने सूर्य नारायण के संपूर्ण शरीर को जो है सुंदर बना दिया, केवल पैरों की अंगुलियाँ शेष रह गई। अब जैसे ही विश्वकर्मा उन पैरों की अंगुलियों को सुंदर बनाने के लिए तैयार हुए, वैसे ही सूर्य नारायण कहने लगे कि प्रभु, अब इन अंगुलियों को रहने दो, क्योंकि मुझे इतनी असीम वेदना हो रही है कि जिसे मैं सहन नहीं कर पा रहा हूँ। अब ये जो ऊपर का स्वरूप आपने सुंदर बना दिया है, इतना ही बहुत है। विश्वकर्मा ने कहा कि जैसी तुम्हारी इच्छा, और ऐसा कहते हुए विश्वकर्मा ने अपना कार्य वहीं रोक दिया। तब सूर्य नारायण कहने लगे कि हे भगवान, एक बात तो और बताइए कि अब आपने मेरे इस शरीर को जगह जगह से जो छीला है तो इसमें मेरे को अभी भी बड़ी ही वेदना हो रही है। अब आप ये बताइए कि मेरा यह कष्ट कैसे दूर होगा? तब विश्वकर्मा ने कहा, हे सूर्य नारायण, आप सर्वज्ञ होते हुए भी मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं आपको बताई देता हूँ। सुनिए, ये जो रक्त चंदन है जो आपको बड़ा ही परम प्रिय है, और इस रक्त चंदन में कनेर के पुष्पों को मिला लिया जाए तो उससे जो दिव्य लेप बने, उस लेप को अपने संपूर्ण शरीर में आप जहाँ जहाँ भी घाव है उनमें लगाने का कष्ट करें। इससे आपकी सारी पीड़ा जाती रहेगी।
विश्वकर्मा की बात सुनकर के सूर्य नारायण को बड़ी ही प्रसन्नता हुई और उन्होंने वह रक्त चंदन और कनेर का सम्मिश्रण करके एक दिव्य लेप बना लिया और उस लेप को अपने संपूर्ण शरीर के ऊपर मला। इससे उनकी सारी पीड़ा जाती रही। तब से सूर्य नारायण ने यह आशीर्वाद दिया है कि जब तक कि मेरी पूजन में रक्त चंदन और कनेर के पुष्प अर्पित नहीं किए जाएंगे, तब तक मेरी पूजन संपन्न और सफल नहीं कही जा सकती। तो बंधुओं, जब भी यदि आपको सूर्य नारायण की पूजन करने की आवश्यकता हो या जब भी आपके मन में सूर्य नारायण के प्रति भक्ति भाव उत्पन्न हो जाए या जब आप सूर्य की ग्रह दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा जो कि अशुभ स्थिति में चल रही हो, उसको जब आप शांत करवाएं तो उस समय पूजन में रक्त चंदन और कनेर के पुष्प सूर्य नारायण को अवश्य ही अर्पित करें। ऐसा करने से यदि आपकी पूजन में अनेकों गलतियां भी हो गई हैं तो भी सूर्य नारायण उन समस्त गलतियों को क्षमा करते हुए आपकी संपूर्ण पूजन को स्वीकार कर आपको भोग, मोक्ष और यश प्रदान करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।